हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने प्रिय चैनल पर। दोस्तों आपको बताते जो अभी की सबसे बड़ी खबर आ रही है, जहां बिपिन रावत की फोटो हर पाकिस्तानी के बटुए में होनी चाहिए। जी हां दोस्तों, बताएंगे कैसे भारत के जांबाज जनरल के मुरीद हुए pakistan के एक्सपर्ट। जी हां दोस्तों, और पाकिस्तानी सेना के जेबों में उनके फोटो होने को लेकर बड़ी बात कह दी है। दोस्तों सबसे बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज आपको बताने वाले हैं और साथ ही साथ बताएंगे जहां भारत के खतरनाक जंगी जहाज जाएंगे ग्रीस, pakistan के दोस्त तुर्की की कांप उठी ही रूह। साथ ही साथ दोस्तों बताएंगे जहां Yogi आदित्यनाथ जी के मैसेज से थर थर कांपा pakistan, यूपी में एनकाउंटर से सीमा पार हुआ बवाल। सारी जानकारी बताने वाले हैं, इसलिए बने रहेगा वीडियो के अंत तक। और अभी खबरों में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह अपने भारत देश का जमकर समर्थन करते हैं और मानते हैं कि भारतीय सेना विश्व की नंबर 1 सेना और मोदी है तो मुमकिन है, तो इस वीडियो को भी कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद। जी हाँ, तो बात करते हैं पहली और सबसे बड़ी खबर की, जहां पाकिस्तानी एक्सपर्ट्स जांबाज जनरल बिपिन रावत जी के हुए मुरीद और कह डाली पाकिस्तानी सेनाओं को बहुत बड़ी बात नसीहत देते हुए कह दिया है कि बिपिन रावत की फोटो हर पाकिस्तानी के बटुए में होनी चाहिए। जी हां, बताते रावलपिंडी pakistan की वो जगह जहां पर सेना का मुख्यालय है। कई लोग मानते हैं कि इस्लामाबाद नहीं बल्कि रावलपिंडी ही सत्ता का असली केंद्र है। pakistan में pakistan की आर्मी ही सबसे ताकतवर मानी जाती है और ताकतवर संगठन है, तो इसके जनरल को सबसे शक्तिशाली शख्स के तौर पर जाना जाता है। अब जबकि मुल्क सबसे बड़े आर्थिक संकट में है तो कुछ लोग मिलिट्री के कामकाज करने के तरीकों पर सवाल उठा रहे हैं। कुछ ऐसा भी कहते हैं कि जो जनरल देश की तरफ से बड़े बड़े फैसले लेते थे वही देश को मुश्किल में डालकर विदेशों में बस गए। इन सब के बीच ही पाकिस्तानी बिजनेसमैन साजिद तरार ने एक इंटरव्यू में भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ स्वर्गीय जनरल बिपिन रावत जी का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि जनरल रावत की फोटो हर पाकिस्तानी की जेब में होनी चाहिए। बता दें, पाकिस्तानी जर्नलिस्ट आरजू काजमी के साथ एक इंटरव्यू में साजिद तरार ने बेबाकी से भारत और pakistan के बीच तुलना की। साजिद तरार ने G20 सम्मेलन के कश्मीर में आयोजित होने पर pakistan की आपत्ति पर जवाब देते हुए कहा कि पीओके में भारत जितना विकास होना मुश्किल है। उन्होंने कहा कि pakistan में इंसानी जिंदगी की कीमत सिर्फ 3100 रुपए है, यानी आटे की एक बोरी के बराबर है। ऐसे में pakistan में कहां jammu kashmir के जैसी सड़कें बन पाएंगी, जिन्हें सड़कें बनानी है उनके बच्चे तो लंदन में बैठे हैं। इसके बाद उन्होंने सवाल किया कि देश के कितने वजीर आजम pakistan में मौजूद हैं या फिर रिटायर्ड जनरल और जज pakistan में रहना पसंद करते हैं। ऐसे में दोस्तों साजिद तरार के मुताबिक pakistan को भारत से सबक लेना चाहिए। उन्होंने इस इंटरव्यू में भारत के पहले CDS general Bipin Rawat ji का जिक्र किया, जिनका दिसंबर 2021 में हेलीकॉप्टर क्रैश में निधन हो गया था। साजिद ने भारतीय मेजर यानी रिटायर्ड गौरव आर्या के एक वीडियो के बारे में बात की और इस वीडियो में जनरल रावत का घर दिखाया गया था।
साजिद ने कहा कि उन्होंने कहा कि जो वीडियो मेजर आर्या ने बनाया था वो pakistan के लिए चुनौती थी। जनरल रावत की फोटो तो हर pakistan की जेब में होनी ही चाहिए। वो जिस घर में रहते थे उस घर में दो और जनरल रहते थे और उस घर को देखने से चरित्र और शराफत नजर आती है, ना कि करप्शन दिखाई देगा। जब pakistan में लोगों के बच्चे लंदन में पढ़ेंगे तो उनकी फीस देने के लिए जनता का खून ही चूसा जाएगा। यानी कि दोस्तों अपने pakistan के जनरल को, pakistan की सरकार को घेरते हुए साजिद तरार ने भारत से सीखने की नसीहत दे दी और जनरल बिपिन रावत जी की फोटो हर एक पाकिस्तानियों के जेब में रखने की बात कही है दोस्तों। यानी कि pakistan अब ये मान चुका है कि जो उसके कर्म थे उन्हीं की वजह से आज उसकी ये हालत हुई है। बहरहाल दोस्तों इसी खबर के बहाने जब जनरल बिपिन रावत जी को हमने याद किया तो comment में उनको श्रद्धांजलि आप लोग एक बार फिर से दे दीजिएगा ताकि उनकी दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान हो सके। बात करते हैं अगली बड़ी खबर की, जहां भारत के खतरनाक जंगी जहाज जाएंगे ग्रीस, pakistan के दोस्त तुर्की की बढ़ेगी मुश्किल। जी हां, क्या है पूरा मामला बता दें। pakistan के दोस्त तुर्की को इस बात से झटका लग सकता है कि भारत के जंगी जहाज ग्रीस जा सकते हैं। दरअसल भारत और ग्रीस, जिसे यूनान देश भी कहा जाता है, दोनों देशों के बीच रणनीति सहयोग का आगाज हो चुका है। इससे तुर्की की मुश्किल बढ़ सकती है। तुर्की वही है जिसकी भारत ने भूकंप के बाद काफी मदद की थी, पूरा का पूरा अस्पताल भेज दिया था तुर्की, लेकिन संयुक्त राष्ट्र में इसके बावजूद pakistan का पक्ष लिया और तुर्की ने कश्मीर मुद्दे पर भारत के खिलाफ बयान दिया था। ऐसा वो पहले भी करता आया है। ऐसे में भारत के जंगी जहाज के ग्रीस के सहयोग के लिए जाने की संभावनाओं के बीच तुर्की की टेंशन बढ़ गई है। इंडिया और ग्रीस के बीच आने वाले कुछ दिनों में संयुक्त सैन्य अभ्यास होना है। इस सैन्य अभ्यास को लेकर रक्षा विशेषज्ञ न सिर्फ राजनयिक बल्कि सैन्य स्तर पर भी ग्रीस के कई दूसरे देशों के साथ रिश्ते विकसित होने के तौर पर देख रहे हैं। ग्रीस के लिए बीते 27 मार्च को ही मिराज 2000 जंगी जहाज के साथ ग्रीस की वायुसेना के दो लड़ाकू विमानों 2F-4E लड़ाकू विमानों ने अभ्यास किया था। ग्रीस ने कहा था कि मित्र देशों के साथ सैन्य संबंध मजबूत करने के उद्देश्य से यह युद्धाभ्यास किया गया है। जी हां, भारत और ग्रीस के बीच होने वाला यह युद्धाभ्यास ग्रीक वायुसेना और रक्षा मंत्रालय के ग्रीक एयर टैक्टिक्स सेंटर के नेतृत्व में पूरा किया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों बात करते हैं बड़ी खबर की, जहां Yogi आदित्यनाथ जी के मैसेज से थर थर कांपा pakistan. उत्तर प्रदेश में हुए एनकाउंटर से सीमा पार मचा बवाल। बता दें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi आदित्यनाथ जी से न सिर्फ माफिया के लोग खौफ खाते हैं बल्कि इसका असर अब देश के पड़ोसी मुल्क pakistan में भी देखने को मिल रहा है। भारत में जिस तरह से सीएम Yogi आदित्यनाथ का एक्शन माफिया के खिलाफ चला है, उससे पड़ोसी मुल्क में भी खौफ समा गया है। 13 अप्रैल को मध्य प्रदेश के झांसी में उमेश पाल हत्याकांड में मुख्य आरोपी रहे असद का एसटीएफ ने एनकाउंटर कर दिया। असद यूपी के माफिया अतीक अहमद का बेटा था। इससे पहले Yogi हमेशा से ये कहते नजर आए हैं कि उनका मकसद यूपी से माफिया का सफाया करना है। असद के एनकाउंटर के बाद उसका कनेक्शन pakistan से जोड़कर भी देखा जा रहा है। एनकाउंटर के घटनास्थल पर असद के पास से कुछ हथियार भी बरामद किए गए हैं। इस पर पुलिस ने बताया है कि अतीक गैंग को pakistan से हथियार मिलते थे। pakistan के तरफ से जो हथियार ड्रोन के सहारे में भारत में गिराए जाते थे। उनका सबसे बड़ा खरीदार अतीक अहमद था। माफिया गैंग अतीक अहमद पर एक्शन के बाद पड़ोसी मुल्क pakistan के भी होश उड़ गए थे। जी हां, बता दें कि pakistan की मीडिया में Yogi आदित्यनाथ को सबसे खतरनाक बताया जा रहा है। pakistan की आर्थिक स्थिति पर भी सीएम Yogi आदित्यनाथ जी बयान दे चुके हैं। उन्होंने एक बार अपनी सभा में कहा था कि भारत में पीएम मोदी 80 करोड़ लोगों को फ्री में अनाज दे रहे हैं, वहीं pakistan में 22 करोड़ की जनता को रोटी के लाले पड़ रहे हैं। उन्होंने pakistan के नेतृत्व को स्वार्थी और लालची कहा था। साथ ही साथ दोस्तों अब देखना यह होगा कि Yogi आदित्यनाथ जी से और कितना डरता है pakistan. लेकिन दोस्तों एक चीज तो क्लियर है कि Yogi आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री होने के बावजूद भी pakistan में खौफ पैदा कर रखे हैं। ऐसे में आप सभी से सवाल है दोस्तों, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कहेंगे मुझे प्रधानमंत्री अब नहीं बनना, तो उसके बाद आप किसको प्रधानमंत्री बनते हुए देखना चाहेंगे? comment में लिखकर अवश्य बताइएगा। देखते हैं हमारी भारत की जनता क्या कहती है Yogi आदित्यनाथ जी को लेकर। साथ ही साथ एक और बड़ी खबर आपको बता दें, जहां दलाई लामा की छवि खराब करने का प्रयास कर रहा चीन, सीटीए नेता ने दी सफाई। बता दें दलाई लामा द्वारा बच्चे को किस करने का मामला ठंडा होता नजर नहीं आ रहा। अब भारत में केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के एक शीर्ष राजनीतिक नेता ने चीन पर आरोप लगाते हुए कहा है कि हाल ही में वायरल हुई वीडियो से तिब्बती लोग आहत थे। इसके पीछे चीन का समर्थन करने वाले लोग हैं जो आध्यात्मिक नेता को कलंकित करने की कोशिश कर रहे हैं। केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के सेक्योंग पेनपा तसेरिंग ने भी ये आरोप लगाया है कि चीन तिब्बत पर सख्ती से शासन कर रहा है, साथ ही अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से वैधता हासिल करने की कोशिश कर रहा है। सीटीए के राजनीतिक नेता सेक्योंग ने बाद में दलाई लामा और एक लड़के से जुड़े हालिया वीडियो सहित कई मुद्दों पर दर्शकों से सवाल किए। उन्होंने कहा कि दलाई लामा ने एक दादा की तरह प्यार किया जिससे लोगों ने गलत ले लिया, लेकिन जो सवाल उठ रहे हैं वो लोग कौन हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगली खबर की बात करते हैं, जहां jammu kashmir पर इस कदम से pakistan को लगी तगड़ी मिर्ची, तो मोदी सरकार ने दिया करारा जवाब। बता दे भारत इस साल G20 summit की अध्यक्षता कर रहा है, सभी को पता ही है। जो हमारे साथ शुरू से जुड़े हुए हैं और जो नए हैं उनको बता दें, इस समिट में होने वाली अलग अलग बैठकों के तहत भारत श्रीनगर में G20 tourism working group की बैठक और लेह में यूथ एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक आयोजित हो रहा है। लेह में दोस्तों 26 से 28 अप्रैल और श्रीनगर में 22 से 24 मई को यह बैठक होने वाली है। कश्मीर के श्रीनगर और लेह में होने वाली इस बैठक पर pakistan ने आपत्ति जताई है, तो वहीं अब भारत सरकार ने pakistan को करारा जवाब दिया है। भारत सरकार ने pakistan की आपत्ति को खारिज करते हुए कहा कि G20 सम्मेलन देश भर में आयोजित किए जा रहे हैं, जो jammu kashmir और लेह में भी आयोजित करना स्वाभाविक है, क्योंकि jammu kashmir और लेह भारत का अभिन्न और अटूट हिस्सा है। गुरुवार को मीडिया ब्रीफिंग के दौरान भारतीय विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने pakistan की आपत्ति पर पूछे गए एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि G20 meeting का आयोजन पूरे देश में हो रहा है, jammu kashmir और लद्दाख भारत का अभिन्न और अटूट हिस्सा है, तो स्वाभाविक है कि श्रीनगर और लद्दाख में भी G20 की बैठकें होंगी।
श्रीनगर और लेह में बैठक के आयोजन पर मैं बस इतना ही कहूंगा कि हम G20 की बैठक पूरे भारत में कर रहे हैं। इस बैठक में काम और नवाचार, जलवायु परिवर्तन, शांति कार्य और सुलह, लोकतंत्र में युवाओं की भूमिका एवं शासन और स्वास्थ्य कल्याण पर चर्चा की जाएगी। जी हाँ, ऐसे में आप क्या जवाब देना चाहेंगे दोस्तों pakistan को? क्योंकि pakistan में जब कोई चीज होती है तो भारत कभी नहीं जाता उसके इंटरनल मैटर में इंटरवेंशन करने, लेकिन उसके बावजूद भी जब भी कोई अच्छी चीज भारत में होती है दोस्तों, pakistan को सबसे पहले मिर्ची, आग और बौखलाहट होती है। ऐसे में आपका जवाब तो बनता ही है एक भारतीय होने के नाते। साथ ही साथ दोस्तों ये थी अब तक की सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूं बहुत अच्छी लगी होगी। अगर थोड़ी भी अच्छी लगी है तो इस वीडियो का भी अपने भाई बंधुओं में व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर के जरिए पूरे भारत में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अभी कर दीजिए इस वीडियो को लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन दबाइए, साथ ही comment बॉक्स में लिख दीजिएगा जय हिंद जय भारत। तो मिलते हैं आपसे अगली बड़ी खबर में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद साथ देने के लिए, साथ बने रहने के लिए। जय हिंद जय भारत।